दोस्तो गुल्ली बुल्ली और रोड आज अपने जीब से कहीं जा रहे हैं अरे रोड जीब को थोड़ा तेज भगाओ वेरना हम लोग लेट हो जाएंगे हाँ गुल्ली भगा तो रहा हूँ लेकिन तुमारी जीब की स्पीड कम है खेल छोड़ो हम पहुंच गये बाबा की घड़ अब चलो तुम लोग गारी से उत्रोड हाँ जरूर रोड चलो तरते हैं वोग बाबा आप अपने ज्यान से उठी है अब इसमें पूछने वाली क्या बाथ हो गई फिर से किसी नहीं मुसीबत में फसबुसक गये हبح अरे बाबा इस बार हम किसी मुसीबत में में फस्क्राइब करिए इस बार हम आपको पुलाने आये क्या आपको पता नहीं है आज 15 अगस्त है तो उसी की पार्टी के लिए हम लोग आपको लेने आए हैं चलिए हमारे साथ हम लोग खुम मज़े करेंगे अच्छा तो ये बात है मुझे लगा कि तुम फिर से किसी नहीं मुसीबत में फस गए हो इसलिए तुम मुझे बुलाने आए हो वैसे पार्टी किस जगहें रखी है तुम लोगोंने सेलिब्रेट करने के त्यारी कहा कर रहे हो तुम तीनों मैं आज आता तुम लोगों के साथ लेकिन मुझे कुछ जरूरी काम है तो तुम लोग जाओ मैं काम निप्टा कर वहाँ पहुच जाओंगा लेकिन बाबा अगर आख हमारे साथ चलते तो हमें अच्छा लगता चल चलिए ना काम बाद में कर लीजेगा अब ये तो बहुत टाइम है अरे गुली जब बाबा को जाने का मन नहीं है तो कोई बात नहीं बाबा खुद आ जाएंगे चलो हम लोग यहां से चलते हैं लगना हम पी लेट हो जाएंगे और इसके बाद ये तिनों जीप में बैठते हैं और बाबा के घर से निकल जाते हैं गुली गुली जीप को अच्छे से पकड़ लो क्योंकि मैं जीप की स्पीड बढ़ाने जा रहा हूँ अगर गिर विर जाओगे तो मुझसे मत बोलना ठीक है रोड आज तो मैं पार्टे में सबसे पहले पोचूंगा पोचूंगा और बोलन के आड़े से पहले ही आड़ी खाड़े की चीजे चेट कल दौंगा पस्पोची आपने है ये रोग कोने शार इन लोगों पता नहीं की आपकर हम लोग पनला कर से बेक करेंगे अगर इन लोगों को तो बुल्ली बुल्ली में बुला रोगा तो रहे दोगा तुम लोग कौन हो और यहां पर क्या कर रहे हो क्या तुम में पता नहीं है कि यहां पर आज हम लोग इंडिपिणन्स से बेक करनवा और तुम लोग को बिटे इन वाहि為 किया है तो तुम लोग लिए रहे सकते हो वन्हरा यहां से पहले फुफक में निकर रहो हुआा हरा है हौ! यह जगह ताहें जिसकी हो भी माल कर जला देंगे, अब मलने के लिए तैयार हो जाओ, और अभी हमारी गोलियां खतम हो गई है, थोड़ी देर में हमारा इसाधी गोलियों को लेकर आएगा, अपर तुम्हें हम अपनी गोलियों से बून डालेंगे, और जला कर फेट देंगे, ना लिए, यह सुनकर सौन डर जाता है, और वहाँ से अपनी जान बचा कर भावने लगता है, लेगन सौन को यह पता नहीं है, कि जिस तरफ वो भाग रहा है, उधर एक आतंकवादी, पहले से ही है, और वो आतंकवादी सौन को देख रहता है, और फिर, सौन की सहर से काफी जादा खूल निकल ला है, अगर उसका इलाज सही वक्त पर नहीं वा, तो वो मड़ भी सकता है, और इधर गुली बुली भी अपने जीप को लेकर वहाँ पहुच जाते है, प्रोड जीप को साइड में लगाता है, और फिर वो लोग जीप से उदर जाते है, अरे गुली सौन कहा गया, उसने तो कहा था कि वो आ जाएगा, आफिर वो उपनी जल्ली इपनी देख से कहा है, उसने कहा तकि मुलार आवे से पहुच जाएगा, तो अपिर वो कहा गया, तुम ही क्या रखता है, कहीं वो खाला खालें विजी करें लेगा, अगर आशा हुआ तक तो हमें कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए चलो चली सौन के लिदो, आशे बुल्ली उधर देखो, शौन वहापर बियोष पड़ा है, और उसके पीछे कौन ख़ड़ा है, मुझे लगता है, यह लोग बहुत खचनाक लोग है, इनी लोगों ने शौन को मार कर भीश किया है, इसके बाद बुल्ली भी शौन के तरफ देखता है, और वो शौन को देखकर दुख्री हो जाता है, इसकी बात गुल्ली और सामने खड़े आदमी के पास आते हैं और गुल्ली उस आदमी से बिलता है कि तुम लोग कॉन हो, तुम लोग यहाँ पर क्या कह रहे हो, हमने तो तुम् dato नहीं बुलाया था और मेरे दोस्त शौन की यह इता तुम लोगे ने खुणी है पर सच पता तुम लोग कौन हो और यहां क्यों आए हो गुल्ली की बात ते सुनकर उस आदमी को बहुत कुछ साने लगता है और अपने सभी साथियों को बुलाने लगता है और इधर बुल्ली भी स्वान के पास आकर खड़ा हो गया और उसे ठीक करने के बारे में सोच रहा है लेकिन तभी उस आदमी के सारे साथि इन तीनों पर हमला करने के लिए आने लगते हैं उनको मारने से पहले जरा इधर भी देख लो चूतियों किसकी आवाज आईए सामनी आओ कौन हो तुम मैं तुम्हारा बाप अगर किसी के अंदर हिम्मत है तो मेरे सामने चू करके दिखाए उन तीनों को लेकिन एक बातकान खोल कर सुनलो चमन चूतियों अगर उन में से किसी एक का भी बाल तूटा तो मैं तुम्हारा क्या क्या तोड़ूंगा तुम्हें पता भी नहीं चलेगा और फिर तुम पच्चता होगे ट्रेलर देखना चाहोगे ये ले देख झाहोगे थाए I find this you do a whore, I love it I feel like you cut up If you know my dick I know she like it तूने मुझे हाथ लगा कर भौत बड़ी गलती कर दी, तू तो गया, ये ले बस इतना ही दम था तुम सब में, चलो उठो और सब के सब एक साथ आओ अब चलो ये बताओ की तुम्हारा बोस कोन है, जिसने तुम जैसे चूतियों को काम पर रखा है मेरा मतलब की ये सब करने को बोला है अब जब इतना सब बता ही दिया है तो वो कहां पर है, इस वक्त ये भी बता दो वो क्या कर लेगा, इससे मतलब नहीं है, वो कहां है, बस तु ये बता समझाना, वो कहीं भी हो, मैं उसको उठवा लूँगा और बेटा क्या कर रहे हो, अंदर बैठे बैठे मजे ले रहे हो, और बाहर तुम्हारे आदमी धेर हो गए है, चल उठ, दिखा अपना बाहूबल कौन है जो मुझसे इस तरह से बात कर रहा है, किसकी इतनी हिम्मत हो गई है चलो अब इसका भी काम खत्म हो गया, आप बस जंडा लहराना बाकी है पहले सावन को ठीक कर देता हूँ, फिर जंडा फैराएंगे सम मिलकर और पार्टी स्टार्ट होगी गुली बुली चलो जंडा फैराने चलो, मैंने सावन को ठीक कर दिया है चलो अब साथ में तिरंगा फैराया जाए तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंड आई है तो वीडियो को लाइक करें, शाल को सब्सक्राइब करें और बेल एकन दाबाला ना भूले और आप सब को मेरी तरब से हैपी इंडिपेंडेंस दे त्क्स वर वाचीग